हेलो दोस्तों रेट नियर उसमा आप लोग का स्वागत है और स्वागत है आपका मेरी question answer series में हर संडे दोस्तों यह हमारी series आती है जो मेरी काफी favorite है दिल खोल के मैं आप लोग के सवालों की जवाब देता हूँ क्योंकि आप भी मुझसे दिल खोल के सवाल करते है next session के लिए आप मुझसे इस वीडियो के नीचे जो चाहे वो सवाल कर सकते हैं मैं उमीद करूँगा कोशिश करूँगा next session में आपके सवाल के जवाब देने की काफे सारे repetitive सवाल थे इस बार तो इतने repetitive थे realme X, Poco F2, Mi A3 वगरा वगरा वो सारे में ने लिया हूँ और कुछ unique सवाल भी है तो अगर आपका नाम नहीं आता है तो मैं माफी चाहता हूँ लेकिन उमीद करता हूँ आपका सवाल यहां पर cover हो गया होगा अब यहां पर सबसे पहला जो सवाल है वो बहुत ही interesting यह अनूरा कुमान ने यह पुछा के which is the best brand in terms of giving updates regularly देकि कोई ऐसा particular brand नहीं ज उनको देना पड़ता है तो कुछ इस तरीगी की चीज़े होती है लेकिन आप में particularly आपको नहीं बता सकते हैं कि best कौन है यहां पर उसके अलावा उन्होंने यह पुछा है कि android क्या free है या उसके लिए pay करना पड़ता है एक यह एक open source platform है लेकिन कुछ companies जो android लेती है ना उन आपको ध्यान रखना है यहां पर अभिराग असोग चीप पूछते है कि क्या realme x pro या realme x2 का 2020 से पहले snapdragon 855 फोन आएंगा 5G support के साथ में तो देखिए realme ने यहां पर इस साल ही बोला है जब 5G इंडिया में obviously इस साल ही आएगा तो उन्होंने कहा थे कि उसके आने से पहले ही हमें एक ऐसा phone launch कर देंगे जिसमें आपको 5G का support मिलेगा फिलाल के लिए जो भी 5G phone इस साल के हमें अंदर देखने को मिलेंगे वो flagship ही होगे obviously जिन में snapdragon 855 फोन आपको प्रोसेसर मिलेगा जो 5G का modem इस्तिमाल करेगा अब याद रखना है media tech भी अपने खुद के 5G का modem लेगा तो उसका मतलब यह नहीं कि खाली snapdragon वाले phone ही आपको मिलेंगे तो realme ने बोला है तो मतलब इस साल ही आपको मिल सकता है जब 5G इंडिया में आएगा अगले साल के पहले ही आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर इसाक वरगे से बोलते कि उनका जो main focus से वो camera है उनको gaming के लिए नहीं चाहिए उनकी budget 16,000 की तो क्या वो अभी current जो phone से वो ले ले या Mi A3 या Realme X का wait करे मैं ऐसा कहता हूँ कि आप थोड़ा सा wait कर लेजी Mi A3 और Realme X का थोड़ा सा budget और बढ़ा देना क्योंकि Realme X Indian version जो होगा वो 18,000 से start होगा highest possibility है कि इसमें Helio P90 वाल आपको processor मिलेगा या फिर आपको Snapdragon 730 मिलेगा क्योंकि यही दो चीज़ आपको मिल सकती है 18,000 की range के अंदर तो अगर आप थोड़ा सा budget बढ़ा देंगे और थोड़ा सा wait कर लेंगे तो आपके लिए थोड़ा better होगा यहाँ पर Enjoy Giri ने काफी सवाल अच्छा किया है कि Huawei को US ने इसलिए तो बैंड नहीं कर दिया क्योंकि वह चाइनिस कंपनी है तो क्या पता फ्यूचर में शाओमी को भी एक चाइनिस कंपनी तो US बैंड करते है अभी US के बैंड करने से कुछ नहीं होता है US ने मुझे जाता कैसा लगता है कि शायद से इसलिए बैंड किया हो रहेगा तो फिर Facebook भी यहाँ पर काफी डेटा यहाँ पर ब्रीच किया है Facebook ने बहुत बड़े-बड़े कांड किया है तो आप उसको बैंड क्यों नहीं किया अभी तक उसको आपने बैंड क्यों नहीं किया आप Huawei के ही पीछे क्यों लगे तो यह कुछ टॉप लेवल का गे में हमें नहीं समझ रहा लेकिन यही एक रिजन हो सकता है Chinese कंपनी वाला रिजन नहीं है ऐसा कुछ नहीं Xiaomi बैंड नहीं होगा जहां तक Huawei को जो बैंड किया गया फिलाल के लिए मुझे यही एक सीन लग रहा है सुमित पली मारकर बोलते है कि मुझे मोबाइल लेना है कौन साल हो मेरा बजट 30,000 है Vivo 15 Pro या Vivo Nex दोनों भी मत लेना वेट करना Redmi K20 Pro जाप OCO F2 जो भी है या फिर अगर आपको और थोड़ा एक दोती नजार दालना है तो आप OnePlus 7 लेलो मैं यही रेकमेंड करता हूँ विश्वजीत कुमार सिंग ने यहाँ पर Rapid Fire मार दिया है Exynos 9820 या Snapdragon 855 Obviously Snapdragon 855 Helio P90 या Snapdragon 710 भाई P90 बहुत पावफूल है तो P90 Realme या फिर Xiaomi दोनों अच्छी कमपनी है Xiaomi को देखके Realme सीख रहा है तो अच्छी बात है तो Xiaomi King तो ही बस Xiaomi का जो सेल आता न फ्लेश शेल यह थोड़ा इंप्रूफ कर दे तो बैटर होगा Kirin 985 या Snapdragon 855 अभी तरक Kirin 985 आया निए तो मैं इस पर जाता कमेंट नहीं कर सकता हूँ Earth New बोलते है कि अरे आपने मेरे सवाल तो लिया ही नहीं हमेशे की तरह क्या बात है अब ले लेता हो 20,000 के अंडर लेप्टॉप कौन सा है जिसमें PUBG खेल सकते है उसका अन्बॉक्स को रहा हो बाकि 20,000 के अंडर कोई ऐसा लेप्टॉप नहीं है यह अभी में आपको कुछ नहीं कर सकता हूँ विश्वो विश्वो बोलते है पॉप-ब केमरा इन-डिस्प्ले तोउनों से कौन सा बे टरो सिक्यूर है पॉप-ब केमरे के वज़े से आपको फुल व्यूद बिस्प्ले मिलती है बाकि काफि सरे लोगों को normal type के camera और rear fingerprint भी पसंद होती है लेकिन मेरा तो यही एक choice है Harish राजा बोलते है कि अब मैं बूलता हूँ Redmi Note 7 Pro बेटर है उससे क्योंकि देखी उसमें camera भी आपको अच्छा मिलता है इसके अदर आपको battery भी अच्छी मिल जाती है इसलिए मैं आपको recommend करता हूँ मैं चाहता हूँ कि पूरा phone में सब कुछ अच्छा होना चाहिए तो मेरे सबसे इसको भी skip कर दो बेटर रहेगा Redmi Note 7 Pro ले लो अर्चित खेरोड़कर बोलते है कि Redmi का flagship phone K20 Pro इंडिया में Poco F2 बनके आएगा और जो Redmi K20 होगा कि उसमें Snapdragon 855 मिलेगा तो यह simple तरीके से Redmi के दो phones आने वाले अभी वीवो पर एक पिच्छर लीक हुए तो उससे पता चल रहा है एक होगा Redmi K20 जिसमें Snapdragon 730 वाला आपको प्रोसेर मिलेगा और एक होगा Redmi K20 Pro जिसमें Snapdragon 855 होगा वो शायद से इंडिया में Poco F2 बनके आ सकता है लेकिन Redmi K20 के बारे में अभी कुछ नहीं पता कि इंडिया में क्या नाम से आएगा शायद से Mi A3 भी बनके आ सकता है तो ये दोनों चीज यहाँ पर निकल कर आएगे कि दो phones आएंगे एक Snapdragon 855 उसके अलावा क्या होता है ज्यादा डीटेल्स में आपको 28 तरीक को इसके बारे में बता दूगा यहाँ पर Prince Alan बोलते है कि मैं कैसा हूँ? मैं हलम दुरेला बहुत ठीक हो आप बताईए और सवाल यह कि मुझसे मुलाकत कैसे हो सकती है और नीचे गेली गडी ने रिप्लाई भी दे दिया तू तो रोज जी मिलता है रूस को YouTube मुबाइल एप पर फुल थग लाइफ मारा फुल थग लाइफ यहाँ पर रकीब अलिखान पूछते है कि नोके अच्छा बज़र फोन कब लाएगा? AMOLED डिस्प्ले अच्छा प्रोसेसर अच्छी बैटरी कैमेरा मोस्ट इंपोर्टन अच्छी प्राइस अंडर 15K बूल जाओ यहाँ पर Angler Craft ने पूछा है कि OPPO Reno vs Nubia Red Magic 3 vs OnePlus 7 Pro इन में से कौन सा बेश्ट पचा से ज़र के नीचे याद रखना है सबके अलग-अलग कैटेगरी से Nubia Red Magic 3 वो एकदम अलग फोन है वो सिफ गेमिंग के लिए होगा और गेमिंग उससे बेटर आपको कोई फोन में नहीं मिलेगी OPPO Reno भी अच्छा फोन है OnePlus 7 Pro भी अच्छा फोन है जशन बेदी बोलते हैं लॉंग टेम के लिए बेस्ट स्मार्टफोन अंडर 8000 मैं बोलूगा Realme C2 या फिर अगर आप वेट करते हैं Redmi 7A का तो वो भी बहुत ही बढ़ी आफोन है जो आपको कुछ टेम में ही देखने को मिल जाएगा अने ने चैटे जी बोलते हैं When will we get to see 5G in budget स्मार्टफोन मैंने आपको पहले बताया था अपने टेक्टोस में कि 2020 के अंदर आपको एंडिया में affordable 5G फोन मिलेंगे जो 15, 20, 25,000 के असपास होंगे जो 2019 में पहले flagship फोन आएंगे फिर 2020 में affordable 5G और 2021 से entry-level 5G phones इंडिया में आएंगे जो 7, 8, 9,000 के असपास आपको मिल सकते हैं तो 2020 तक media and tech आपको wait करना पड़ेगा पर फैजान बट बोलते हैं कि यह जो नए phones के साथ box में transparent TPU case जो आते हैं वो कुछ दिन के बाद पीले क्यों हो जाते हैं एलो कलर में क्यों हो जाता है वाई एकदम cheap quality के होते कुछ-कुछ phones आजकल अच्छे TPU case प्रोवाइड करती है जो काफी hard होते तो वो problem नहीं है लेकिन कुछ-कुछ companies इतना बखवास यहाँ पर TPU case प्रोवाइड करते हैं क्या बता वो जान पूचके करती है ताकि वो चाहते है कि additionally उनके accessories भी online BK लोग purchase करें इसलिए वो एक नाम के लिए अरे वाई हमने back case प्रोवाइड किया न अच्छी बाते इसलिए वो लोगी सिफ नाम के लिए देते हैं बहुत चीप quality को होता है इसलिए यहाँ पर ऐसा होता है यहाँ पर संजिफ गर्ग पूछते है कि काफी सारे यसे user से जब phone को update करते हैं तो उनमें उनको bugs वगएरा जो वो दिखाई देते कुछ issues हो जाते तो क्या यह company जान पूचके करती है जी हाँ कुछ companies करती है एपल ने भी किया था पूराने iPhones को slowdown कर दिया था अपडेट से OnePlus ने भी बिच में यहाँ पर एक scene कर दिया था वो जान पूचके इसलिए करती थे कि वो चाते है कि पूराने phones को आप लोग यूज़ करना बंद करते जो नए phones आये लोग उन पे upgrade करें ताकि उसकी भी sale बढ़ जाए तो जी हाँ intentionally यहाँ पर Apple ने किया था OnePlus ने भी किया था जो यहाँ पर यह company करती है बाकि दूसरी company इसका मुझे नहीं पता यहाँ पर गिरिश कुमार पूछते है और यह सवाल मुझे काफी सानलों के पूछा था कि हम लोगों को जब unboxing के लिए कोई phone आता है review unit आता है जो भी product आते है तो क्या हम उसको use करने के बाद company को वापस कर देते या फिर हम रख लेते मैंने इस पर बहुत वीडियो बनाया था पहले पेड वीडियो अन पेड वीडियो और यह वापस जाएगा company ने कुछ नहीं दिये unboxing किये कुछ महिनों तक रहेंगा और वापस चला जाएगा कभी-कभी कुछ company करती है बोलती ही phone ले लो क्योंकि उनके पास ऐसे stock में पढ़े रहता है इसलिए तो यह एक चीज़ ही जो आपको समझना पड़ेगा तो दोनों का तगड़ा comparison आपको जरू से मिल जाएगा फरीद मनसूरी ने पूछा है कि क्या realme X और Mi A3 की fight हो सकती है Mi A3 में क्या हमें underdisk fingerprint scanner pop-out camera मिल सकता है तो अभी कुछ नहीं कह सकता है Realme X जो इंडियन वर्शन का उसमें तो आपको pop-out camera underdisk fingerprint scanner मिलेगा लेकिन real Mi A3 का पता नहीं क्या पता जो Redmi K20 730 वाला जो वहाँ पर launch हो इंडिया में हमें वो Mi A3 के रूप में देखने को मिल जा तो फिलाल के लिस पर अभी में ज्यादा कुछ नहीं कह सकता हूँ यहाँ पर धनुश राजू बोलते है कि शुडा है बाई OnePlus 7 और K20 काफी अच्छा सवाल किया है और यह सवाल मुझे पता है आप काफी सरा लोग करेंगे फिर भी दिल है हिंदुस्तान ही क्या बात है मेरा बजट एक लाग का है कौनसा गेमिंग लेटप लूँ और एडवांस में इद मुबारक इद मुबारक आपको भी देखिए मैंने आपको पहले भी बता थे कि मेरे पास Acer का प्रेडिटर है जो मैंने 76,000 मिलिया था आप फ काफी बढ़िया होगा जितेंद्र कुस्वें बोलते हैं रियल्मी यूटू कम विट मीडिया टेक लियो पी 90 अभी कुछ नहीं पता पी 90 ना तो भाई इतना बच्चा प्रोसेसर नहीं थोड़ा सा अपर मिडेंश आप उसको बोल सकते हैं तो यूट आपको दस पंदरा के बीची में बलेगा तो उस प्राइस में तो हीलियो पी 90 इतना जल्दी नहीं आएगा मुझे चाहता है कैसा लगता है यहां पर पराशर मजूंदार बोलते हैं इस पर लाइक से काफी आगए इसलिए मैं सवाल ले रहा हूं हाला कि उन्होंने जो बोला है वो मैंने आपको इसी वीडियो में बता दिया था के 20 में 730 और के 20 प्रो में पोको एफ्टु बन के 55 के साथ में इंडिया में आएगा तो मैंना उल्ले इसके बात कर ही दिया हूं अट्टा इस तरी को इसका खुलासा हो जाएगा तो यह दो सवालों के जवाब उमीद करता आपको पसंद आ हमना इस तरी को जा इस दो साथ में आएगा जाएगा तब कर दो साथ में आपको इस दो आ पर चीजाएगा जासा ही इस प्राफु चैजाएगा झालकर टुटाहब जाएगा उन बतात करता हुएड़